To long term shares, आप सभी का हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे Sensex के बारे में। देखिए Sensex यहाँ पे आज जो, जिस, जिस भाव पे ट्रेड हो रहा है, अप्रैल एक नया महीना है, ग्यारह बज के पचपन मिनट पे यहाँ हो रहे हैं और अड़तीस हज़ार नौ सौ बयासी पे है, तीन सौ नौ की बढ़त पे है। ओपन ये हुआ था, इंट्राडे का हाई जो मारा इसने आज के दिन में, इसने थर्टी नाइन का लेवल टच किया और फिफ्टी टू वीक भी इसका आज ही मुझे लगता है हाई बना है। एनीवेज लो था थर्टी एट एट फोर फोर का। अच्छा, रिटर्न देख लेते हैं कि Sensex ने कितना रिटर्न दिया है। ईयर टिल डेट जनवरी से लेके आठ परसेंट के करीब, eight point zero eight percent, one week में one point three zero percent, one month में seven point eight zero percent और थ्री मंथ्स में seven point two zero percent, six month में five point nine zero percent, one year में sixteen point three zero percent. देखिए Sensex भी, अ, पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह, अ, के हिसाब से मुझे लगता है कई सालों से इसका पंद्रह के आसपास तो इसका एनुअल रिटर्न रहता ही करीब। इस साल भी देखिए सिक्सटीन पहुंच ही गया। दो सालों में इसने थर्टी वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो मतलब थर्टी वन परसेंट का रिटर्न और तीन सालों में फिफ्टी फाइव पॉइंट थ्री ज़ीरो का रिटर्न है, पचपन परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न है Sensex ने दिया है। और इसकी हम पी भी देख लेते हैं, क्योंकि होता है क्या है कि जनरली लोग कहते हैं कि अट्ठाईस की पी तक तो ठीक है, उसके बाद ये करेक्ट करना शुरू कर देता है। देखिए पी रेशियो इसका ट्वेंटी नाइन पॉइंट वन फाइव है फ़िलहाल आज के टाइम का। और यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें तो हम न्यूज़ देखेंगे कि ऐसा क्या हो रहा है कि Sensex बहुत ज़बरदस्त भागता ही जा रहा है, इसमें ख़रीदारी भी ज़बरदस्त हो रही है, तभी तो इतना। अब देखिए India Sensex rally set for record as growth concerns abate. छोटी सी न्यूज़ में पढ़ देता हूँ। Indian equities benchmark was set to close at a record high as a global growth concerns abated. Expectations that the central bank will announce its second interest rate cut this year and no national elections that will see Prime Minister Narendra Modi, uh, re-elected has helped lift investor sentiment. मतलब ये है कि एक तो दो न्यूज़ेस जो आ रही हैं, एक को बैंकों के लिए जो, अ, आरबीआई जो सेंट्रल बैंक है वो अनाउंस करने वाला है, जिससे ब्याज दर सस्ता होने की उम्मीद है, इससे भी एक Sensex को बल मिला है। दूसरा, जो दुनिया भर के निवेशक हैं, जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, जो बड़े-बड़े पोर्टफोलियो मेकर्स हैं, जिनके पास ज़बरदस्त फंड होता है दुनिया भर के कई देशों के, जो जो लोग एफ आई आई से भारत के, अ, इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हैं, चाहे डेट फंड हो चाहे, अ, इक्विटीज़ हो, तो उन लोगों ने सिर्फ जिस प्रकार से, अ, हम, अ, ये खबर फैल रही है कि, अ, 2019 में भी ये सेम गवर्नमेंट आने वाली है, तो उससे पॉजिटिव होके Sensex हमारा भाग रहा है। और मार्च मार्च में करीब मैं एक न्यूज़ में पढ़ रहा था, चालीस हज़ार के आसपास इन्वेस्टमेंट लोगों ने इन्वेस्ट किया है इक्विटीज़ में, डेट फंड को मिला के। तो सबसे ज़्यादा मार्च महीने में ख़रीदारी हुई है जब से इलेक्शंस की डेट अनाउंसमेंट हुई है। उसके बाद से आप नोटिस कर सकते हैं जिस दिन डेट्स आई हैं कि भैया इन इन दिनों पे इलेक्शंस होंगे और इस तारीख को रिजल्ट्स है, तब से Sensex ऊपर चढ़ता ही जा रहा है। जबकि हमें तो उम्मीद कर रहे थे कि भाई जैसा पिछला का पिछले कुछ महीनों में, पिछले कुछ हफ्तों में तो ऐसा होता था कि एक डेढ़ महीने, एक डेढ़ हफ्ते ऊपर जाता था, फिर एक डेढ़ हफ्ते करेक्ट करता था, नीचे आता था। लेकिन अभी फ़िलहाल लंबे समय से हम देख रहे हैं कि ऊपर की तरफ ही जा रहा है और ज़बरदस्त जो हाई पे हाई बनते जा रहे हैं। और आने वाले समय में भी देखिए निवेश को यही ध्यान रखना पड़ेगा कि एक तो समझदारी का ये परिचय देना पड़ेगा कि चाहे गवर्नमेंट कोई भी आए, चाहे गवर्नमेंट कोई भी आए, अभी जो करंट गवर्नमेंट है यही आती है तो, तो बहुत ही ज़बरदस्त। देखिए अभी उसके सिर्फ अनाउंस वो उसकी झलक से, उसकी कैंपेनिंग से ही Sensex इतना पॉजिटिव रिटर्न भाग रहा है। और कोई भी अगर मान लीजिए बाय the way किसी कारणवश या कुछ हो गया या दूसरी पार्टी की भी कोई गवर्नमेंट आती है तो भी उस पर भी इतना ज़बरदस्त प्रेशर रहेगा, क्योंकि लोग क्या हो गए हैं अभी जागरूक हैं, लोग वर्ल्ड वाइड से जुड़ गए हैं, लोगों के पास पावर आ गया है, इंटरनेट आ गया है, लोग कंपेयर करने लगते हैं कि जैसे कि मान लीजिए इंडिया की ग्रोथ तो होनी ही होनी है, अगर ग्रोथ नहीं होगी तो जैसे मान लीजिए कि किसी इलाके में कहीं पे भी बिजली नहीं है, सड़कें नहीं हैं, अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है जो गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं, तो होगा क्या कि लोग बताने लगते हैं कि देखो फ़लाँ जगह यहाँ पे ये फैसिलिटीज़ है, फ़लाँ स्टेट्स में ये हो रहा है, फॉरेन में देखो कैसा वो है, तो लोगों को अपने राइट्स मालूम पड़ने लगे। चूँकि कनेक्टिविटी अच्छी हो गई है इंटरनेट के माध्यम से, न्यूज़ेस उनको आदान प्रदान होना, वो, वो कहावत है ना कर लो दुनिया मुट्ठी में, तो वही चक्कर हो गया है। तो इस वजह से इंफॉर्मेशन सबके पास अब वर्ल्ड वाइड की कहीं भी किसी कोने कोने पहुँच सकती है, तो लोग अवेयर हो गए, जो नया यूथ है, जो नए वोटर्स हैं। तो ऑब्वियसली कोई भी गवर्नमेंट हो उसको अगले पाँच सालों में, जो पिछले इतने सालों में भी जिस हिसाब से स्पीड रही है, और पाँच सालों में आने वाले में मुझे लगता है डबल ट्रिपल चार गुना के हिसाब से और भी ग्रोथ होगी जीडीपी अपनी जो भारत की है। तो ऐसे में नो डाउट Sensex में भी अच्छा रिटर्न मिलेगा, अच्छी अच्छी कंपनियों में जो इन्वेस्टमेंट जाएगा तो वो ग्रोथ करेंगे, खासकर माइक्रो कैप कंपनीज, क्योंकि होता है क्या छोटी कंपनियों को अपना एक्सपेंशन करना होता है। हर देखो हर कंपनी चाहती है कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हों बिके और हमारे जो कंपनी उसका बड़ा विस्तार हो। आज जो हम छोटी कंपनी है तो उसका बड़ा मार्केट कैप हो, तो सभी ग्रोथ करना चाहते हैं। तो ऐसे में होगा क्या कि अच्छा इन्वेस्टमेंट आएगा तो अच्छा रिटर्न भी आएगा और सब लोग को कमाने का अच्छा मौका। हाँ, जो लंबे समय के निवेशक हैं उनके लिए तो बल्ले ही बल्ले। फिर भी मैं एक छोटी सी बात ये भी कहना चाहूँगा कि दोस्तों क्या होता है कि share market है और share market में क्या होता है कि सेफ़ एंड साइड चलना चाहिए, रिस्क एंड रिवॉर्ड का मामला होता है। तो उन अच्छी कंपनियों, गुड क्वालिटी कंपनियों में ही आप इन्वेस्ट करें अपना पैसा, और कभी एक साथ पूरा पैसा ये नहीं कि चलो अब इलेक्शन के रिजल्ट आने के बाद जो भी प्रेजेंट गवर्नमेंट में बनी तो आपने पूरा पैसा डाल दिया। तो कभी-कभी मार्केट भी अपने आप को करेक्ट करता है, क्योंकि ज़्यादा अगर पी हो गया, ज़्यादा वो टेक्निकल बहुत सारी चीज़ें हैं और वो फेल भी हो जाती हैं। ऐसा नहीं है अभी मान लीजिए कि ट्वेंटी नाइन की पी पे है तो उस हिसाब से अभी देखा जाए तो मार्केट अपने आप को करेक्ट करता है, लेकिन जिस हिसाब से अभी ख़रीदारी हो रही है, जिस हिसाब से इन्वेस्टर्स का पैसा आ रहा है, तो सारी चीज़ें एक तरफ हो जाती हैं। तो ये तो अच्छी बात भी है हमारे मार्केट के लिए भी, हमारे इन्वेस्टर्स के लिए, हमारे देश की कंट्री के लिए, हमारे देश के ग्रोथ के लिए। तो हमेशा आप कुछ फंड बचा के रखें अच्छे सुनहरे अवसर के लिए कि कभी आपको कि-, किसी भी टाइम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है। और कभी-कभी होता क्या है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां, दिग्गज कंपनियां किसी न्यूज़ के कारण, किसी गवर्नमेंट के कारण एक न्यूज़ आती है और वो कुछ समय के लिए, एक पर्टिकुलर डेज़ के लिए ही टूट जाती है, ज़मीन पे आ जाती है। तो उस समय सुनहरा अवसर होता है कि हमें इसके कुछ stocks ले लें तो शॉर्ट टर्म में भी अच्छा रिटर्न मिल जाता है और लॉन्ग टर्म में अच्छी गुड क्वालिटी कंपनी है जिनकी सेल्स ग्रोथ अच्छी है, जिनकी अर्निंग अच्छी, जिनका ईपीएस अच्छा है, जिनका जिनके प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, तो वो तो अच्छा रिटर्न देते ही हैं। तो मुझे थोड़ा सा मुझे उत्सुकता हुई कि चलो मैं दोस्तों से अपने शेयर करना चाहिए कि ऐसे में कौन सी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं तो उनके लिए मैंने ये थोड़ी सी अपनी बात दिल की कही है। आप लोग भी फ्री हैं, कुछ भी कहना चाहें तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी बात कह सकते हैं। हो सकता है कुछ अच्छी अच्छी बातें आप लोग भी बता सकें। तो दोस्तों चलिए ये वीडियो मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ और मिलते हैं जल्दी कुछ अच्छे वीडियोस, कुछ अच्छे stocks के बारे में बताते हुए फिर मैं आपके सामने जल्द प्रस्तुत होऊंगा। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you very much.